नमस्ते दोस्तों, Desi Flavours by Arushi में आपका स्वागत है। अनारस जिसे हम पाइनएप्पल कहते हैं, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आज मैं इसकी ही चटनी बनाने जा रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है, बहुत कम टाइम में बन जाता है। तो रेसिपी ध्यान से देखिएगा और रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए अनारस, तो हमें चाहिए पके वाले अनारस। तो यहाँ पे जो अनारस येलो कलर के होते हैं हमें वही ले लेने हैं, क्योंकि इनको काटना आसान है। अनारस का सबसे डिफ़िकल्ट पार्ट होता है उसको काटना। तो पके वाले अनारस को ले लीजिएगा तो ये ये जो परेशानी है बहुत हद तक कम हो जाती है। तो हमें क्या करना है, अनारस को ले लेना है और उसको इस तरीके से दो टुकड़ों में पहले कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद से हमें एक बर्तन ले लेना है और साथ में एक चम्मच। चम्मच के सहारे हम इस तरीके से इसके पल्प को निकाल लेंगे। पका हुआ रहने से क्या होता है कि चम्मच से बहुत आसानी से इसका पल्प निकल जाता है और कच्चा रहने से क्या होता है कि थोड़ा टाइम लगता है। तो इसीलिए पका वाला अनारस ज़्यादा ज़रूरी है चटनी के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, स्पून के सहारे सभी पल्प को इकट्ठा करके इस तरीके से निकालना स्टार्ट कर दिया है और इकट्ठा करके इसको रख लिया। पल्प निकल जाने के बाद से देखिए ये इस तरीके से एकदम खोखला हो जाता है। अब इसको हम फेंक देंगे। दूसरा वाला जो पार्ट्स है उसको भी हम क्या करेंगे, इसी तरीके से उसको भी लेंगे और स्पून के सहारे इसके पल्प को निकाल लेंगे। सभी पल्प को निकाल के यहाँ पे मैंने इकट्ठा करके रख लिया है। ये देखिए काफ़ी सारा जूस भी निकला है। अब चलिए हम गैस के पास चलते हैं। तो गैस पे सबसे पहले हम पैन गरम कर लेंगे। पैन जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम तेल लेंगे। तेल में यहाँ पे सादे तेल का यूज कीजिए। तेल के अंदर हम सूखी मिर्च, तेज़पत्ता और पाँच फोड़न का फोड़न लेंगे। तीन चीज़ हमें चाहिए फोड़न में। फोड़न जब बहुत अच्छे से चटकने लगेगा तब इसके अंदर हम पल्प को डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पल्प को डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम कर दे और मीडियम फ्लेम पे ही हमें क्या करना है, पूरे एक मिनट तक इसको पकाना है। कंटिन्यू चलाते रहिए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। एक मिनट पका लेने के बाद से इसको फिर से हमें एक मिनट तक ढक के पकाना होगा। ढकना इसलिए ज़रूरी है कि जो थोड़े बड़े वाले जो पार्ट्स आ गए हैं पल्प के अंदर वो आसानी से गल जाए। तो यहाँ पे मैंने एक मिनट बाद इसको ढक दिया है। फिर एक मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया था। एक मिनट पूरे हो जाने के बाद से फिर से मैं इसको खोल के देख रही हूँ। ये देखिए ये काफ़ी हद तक गल चुका है। इसमें हम अभी यूज करेंगे एकदम हल्का सा नमक। नमक डाल देने के बाद से एक मिनट तक और इसको पकाए। एक मिनट पूरे हो जाने के बाद से हम इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। क्या, चलिए बता देती हूँ। सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे काजू और किशमिश। तो यहाँ पे मैंने किशमिश यूज़ नहीं किया है क्योंकि मेरे घर में किशमिश उतना पसंद नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ काजू लिया। काजू को इस तरीके से हाथ से तोड़ के भी डाल सकते हैं या छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल सकते हैं। काजू डालने के बाद से इसको थोड़ी देर पका लेने के बाद से हम इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पे ज़्यादा पका हुआ अनारस था यहाँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे दो बड़ा चम्मच सिर्फ चीनी लिया। अगर अनारस कच्चा हो तो हम इसमें तीन से चार चम्मच चीनी का यूज कर सकते हैं।
चीनी डालने के बाद से इसको हम 30 सेकेंड्स के लिए कवर कर देंगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। 30 सेकेंड्स पूरे हो जाने के बाद से इसको हम खोल के देखेंगे, चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका रहेगा। ये देखिए हो चुका। अब इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा अनार का दाना डालूँगी। इससे क्या होता है कि ये देखने में अच्छा लगता है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना भी यूज कर सकते हैं। तो बस ये बन के तैयार हो चुकी है हमारी चटनी। तो इसको हमें क्या करना है, इसको थोड़ी देर के लिए हम क्या करेंगे, साइड में रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। अनारस की चटनी जब ठंडी हो जाएगी तो इसका कलर भी चेंज हो जाता है और देखने में और ज़्यादा डिलीशियस लगता है। तो ये रहा हमारा अनारस का चटनी जो कि बहुत यम्मी और बहुत डिलीशियस दिख रहा है। तो अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए, मेरा वीडियो शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.